तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल Tech jano sikho पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे ना कि एम आई के रिमोट का हम सेटअप कैसे करते हैं, कैसे एम आई के रिमोट को सेट करते हैं कि प्रॉपर वर्क करे, प्रॉपर काम करे। मैं टोटल इन्फॉर्मेशन आपको बताने वाला हूं। तो यदि हमारी यह वीडियो अच्छी लगेगी तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि रोज़ाना हम आपके लिए इसी तरह की वीडियो लेकर आया करते हैं, ठीक है। तो सभी के फ़ोन में यहाँ पर एक ऑप्शन दिया रहता है और टूल्स का, इस टूल्स में एक ऑप्शन होगा mi remote का, देख पा रहे हैं यही हमारा रिमोट है। इसका सेटअप कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन होगा ऐप्स का, इस ऐप्स के बटन पर क्लिक करना है, मैनेज ऐप पर जाना है। मैनेज ऐप पर जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है mi remote, ठीक है। मैं सर्च कर लेता हूँ, पूरा सेटअप आपको बताऊंगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों, ठीक है। देखिए सर्च बार में हम सर्च कर रहे हैं mi remote, आ गया मेरा, इस पर मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए यहाँ स्टोरेज का एक ऑप्शन है, स्टोरेज पर क्लिक करेंगे, क्लियर डेटा पर करेंगे, क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके कर देंगे, ठीक है। वापस से हमें प्ले स्टोर में चलना है और प्ले स्टोर में आने के बाद आप देख पा रहे हैं बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। यहाँ पे आपको सर्च करना है, सर्च बार में mi remote मैंने लिख के सर्च कर लिया। कोई यदि अपडेट आया, जहाँ मेरा ओपन दिख रहा है वहाँ का आपका अपडेट दिख रहा होगा, तो अपडेट इसे ज़रूर कर लीजिएगा। अपडेट करेंगे तभी प्रॉपर वर्क करेगा। अपडेट करने के बाद इसे नॉर्मली सा ओपन करेंगे, परमिशन एग्री करेंगे और यहाँ पे ओके लोकेशन ओके कर देंगे, ठीक है। लोकेशन मांगता है दे देंगे। ऐड रिमोट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब देखिए मैं सेटअप बता रहा हूँ आपको, आप किस चीज़ का रिमोट इसे बनाना चाह रहे हैं, टीवी का, सेटअप बॉक्स का, एसी का, फ़ैन का, smart box, DVD player, projector, camera, किस चीज़ का। तो हमें टीवी का बनाना है तो टीवी पे हम क्लिक कर दिए। अब कंपनी चूज करना है, आपका कंपनी कौन सा है। तो मेरा यहाँ पर जो कंपनी है वह है सैमसंग का, तो हम सैमसंग पे क्लिक कर देते हैं। कह रहा है कि आपकी टीवी ऑन है, तो हमारी टीवी ऑन है एग्जाम्पल के तौर पे, तो हम ऑन पे क्लिक कर देंगे। आपको यह सेंसर, आगे सेंसर होता है रिमोट का, इसे आ, इसे क्या करना है, इस आ, सेंसर को ना आ, हमें टीवी के अपने सामने लगाना है, ठीक है। मतलब ऐसे करके जैसे रिमोट का यूज करते हैं ना नॉर्मली वैसे यूज करना है। और टीवी के सामने ले जाकर यहाँ पे पावर पे क्लिक करना है और पूछे does device turn on off, मतलब क्या आपका जो डिवाइस है टीवी है वो ऑन या ऑफ हुई है या दबाने से, तो यदि हुई है तो यस करिएगा, ना हुई तो नो करिए। फिर अगला आएगा तो अगले पर क्लिक करिएगा, फिर भी वर्क करे तो यस करिएगा, ना करे तो नो करिएगा। फिर ऐसे करिएगा, वर्क करे तो यस है, ना करे तो नो है। फिर करिएगा, वर्क करे तो यस है, ना करे तो नो है।
अब मान लीजिए फाइनली ये वाला की आपने दबाया तो आपका कार्य कर गया, ठीक है, मतलब बिल्कुल आ, आपका जो है ना रिमोट काम करने लगा और टीवी आपकी बंद या चालू हो गई। यदि हो गई तो यस पे क्लिक करिए, पेयर्ड इसको करना होगा और पेयर्ड पे क्लिक कर देते हैं। अब हमारा यह पेयर्ड हो गया जैसा आप देख पा रहे हैं, ठीक है। अब सिंपल हमें क्या करना है, यहाँ पे पावर का बटन, इससे इससे हम क्या कर लेंगे अपना आ, मतलब सारा कुछ यूज कर सकते हैं आसानी से। अब क्योंकि अब पेयर्ड हो गया, volume up down, channel up down, volume mute वगैरह सारा कुछ है। तो दोस्तों हम उम्मीद करेंगे वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो ना तो कृपया इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।